Hello friends, welcome to the Noble Profession. Myself Aastha स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। इटावा सैफई की जो वैकेंसी थी, सुबह में मैंने पेपर की कटिंग अपलोड करी थी चैनल पे। अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। बहुत कम समय है Form भरने के लिए। आप Form भरने के लिए 20 तारीख यानी कि कल से ही स्टार्ट करके और 9 फरवरी तक इसका लास्ट डेट है Form को अप्लाई करने के लिए। पूरी डिटेल में मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ ताकि आपसे कोई भी गलती ना हो Form भरते टाइम में। क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या Exam का पैटर्न रहने वाला है और कास्ट सर्टिफिकेट से रिलेटेड भी इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ इंपॉर्टेंट चीज़ें। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो hello guys, welcome to the Noble Profession. Myself Aastha, nursing officer K G M U. तो अभी मैं बात करूँ, ये जो है इटावा सैफई से Uttar Pradesh university of medical sciences, ये जो अखिलेश यादव का मेडिकल कॉलेज है, वहाँ से रिक्रूटमेंट आया हुआ है। बहुत ही नंबर वन का मेडिकल कॉलेज है सैफई में। यहाँ पे सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो बीएससी नर्सिंग और साथ में अगर पोस्ट बीएससी किया है तब भी आप एलिजिबल हो। रजिस्ट्रेशन होना चाहिए नर्स एंड मिडवाइफ काउंसलिंग से, चाहे वो स्टेट का रजिस्ट्रेशन हो या फिर आईएनसी का रजिस्ट्रेशन हो, किसी भी स्टेट का यहाँ पे कंपलसरी नहीं है कि आप यूपी का ही मतलब रजिस्ट्रेशन लगाइए। अगर आपने जीएनएम कर रखा है तो जीएनएम के साथ में आपको दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा, जैसे कि हर वैकेंसी में दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। यहाँ पे जीएनएम के साथ दो साल एक्सपीरियंस चाहिए, पर फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल में होना चाहिए, registered with competent district medical authority. और जिस हॉस्पिटल का आप लगाएंगे फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का, वो रजिस्टर्ड होना चाहिए, जो भी वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मेडिकल अथॉरिटी है वहाँ से रजिस्टर्ड होना चाहिए। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसा बोल रहे हैं कि हमारे पास फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस नहीं है, तो क्या मैं कहीं से बनवा के लगा सकता हूँ। एक चीज़ मैं बता दूँ कि कहीं पे जो एक्सपीरियंस होता है आप थोड़े समय के लिए पैसे दे के बनवा लेते हो तो वो सिर्फ प्राइवेट सेक्टर में काम आएगा, पर अगर यहाँ पे आप लगाते हो तो अगर आपका इनकेस सिलेक्शन भी हो जाता है तो फिर आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में छट जाओगे। अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में छट भी गए तब भी सिलेक्शन हो गया, तो बाद में जब मतलब प्रोसेस चलता है, दो साल का प्रोविजन पीरियड होता है, उस टाइम में अगर आप पकड़े जाते हो कि आपका आपने जो एक्सपीरियंस लगाया हुआ है वो गलत है, वो एक्सपीरियंस कैसे वेरीफाई होगा? जितने लोग भी अपना एक्सपीरियंस लगाते हैं तो उस हॉस्पिटल में पर्टिकुलर आपकी सैलरी देखी जाती है, एक एक रजिस्टर चेक किया जाता है कि आपने ड्यूटी करी है, किस शिफ्ट में काम किया है, और हॉस्पिटल जो है फिफ्टी बेड हॉस्पिटल का लगाया तो वो हॉस्पिटल जो है वो मतलब अथॉरिटी है कि नहीं है, उसका रजिस्ट्रेशन है कि नहीं, तो ये सारी चीज़ें देखी जाती है। तो कभी भी गलत चीज़ों पे आप फोकस ना करें। आपने हॉस्पिटल में काम नहीं किया फिर भी आप कहीं से फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस लगा देते हो, Exam आप दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पर जब आपका सिलेक्शन होगा तो उस टाइम में आपको एम्बेरसमेंट फील होगा, आपके अगेंस्ट कार्रवाई भी हो सकती है अगर आप कोई भी फेक सर्टिफिकेट लगाते हो तो। तो ये चीज़ आप अपने माइंड में रखो।
और यहाँ पे रिमार्क में पॉइंट दिया हुआ है कि जो दो साल का एक्सपीरियंस है वो essential criteria and to be valid जो होना चाहिए वो इसेंशियल मतलब जो आपकी क्वालिफिकेशन है उसके बाद का होना चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ after completing residency period of course, मतलब कोर्स आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट, रिजल्ट भी आ गया होना चाहिए और रजिस्ट्रेशन हो जाना चाहिए स्टेट नर्सिंग काउंसिल में या फिर आईएनसी नर्सिंग काउंसिल में। तो स्टेट का नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होगा तभी आईएनसी नर्सिंग का रजिस्ट्रेशन होता है। अगर अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो वो आईएनसी सर्टिफिकेट भी लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। एज लिमिट की बात करूँ तो ऑलरेडी बताया था कि बहुत अच्छा इसमें एज लिमिट रहने वाला है, अट्ठारह से चालीस एज लिमिट रहने वाला है। एज जो काउंट होगा एक जनवरी 2023 तक ही काउंट होगा। और ऐसे कैंडिडेट जो तीन साल से ज़्यादा के हैं और कहीं पे एम्प्लॉयड हैं, जैसे कि अदर मेडिकल कॉलेज में अगर काम कर रहे हैं, अगर तीन साल से ज़्यादा के हो चुके हैं, तो अगर वो चाहते हैं कि इस वैकेंसी में अप्लाई करना तो उनको एज का रिलैक्सेशन मिलेगा पाँच साल का। तो वो लोग भी अगर इच्छुक हैं इस मेडिकल कॉलेज में आने के लिए तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। एक्स सर्विस मैन के लिए भी यहाँ पे कुछ पॉइंट लिखी हुई हैं, उन्हें भी एज में रिलैक्सेशन मिलेगा इस वाले पॉइंट में। नेक्स्ट मैं बात करूँ कि वैकेंसी टोटल ऑफ नंबर यहाँ पे देख सकते हैं, जो यूआर कैटेगरी है इसमें यूपी के जनरल कैंडिडेट आएंगे। ये वैकेंसी यूपी की है तो इसमें जो रिजर्वेशन मिलेगा वो यूपी का रिजर्वेशन मिलेगा। यूआर कैटेगरी में ऐसे कैंडिडेट आएंगे जो अदर स्टेट से हैं, इवन अपने जो यूपी के जनरल कैंडिडेट हैं वो भी यूआर कैटेगरी में आएंगे। इसमें परसेंटेज होता है पाँच से दस परसेंट सीटें फिक्स होती हैं अदर कैटेगरी, अदर मतलब यूपी से बाहर के कैंडिडेट के लिए। ईडब्ल्यूएस के लिए बाईस सीटें हैं, ओबीसी के लिए सिक्सटी हैं, एससी और एसटी की सीटें आप यहाँ पे देख सकते हो। टोटल दो सौ बीस सीटों पे सीटें कम है, पर आपको ये सोच के चलना है कि आपको एक सीट पे ही सिलेक्शन लेना है। इसमें एक चीज़ और है कि ये रिजर्वेशन दे दिया है कि अस्सी सीट लड़कियों की है और बीस परसेंट सीटें मेल की है, मतलब एट्टी ट्वेंटी का रेशियो यहाँ पे रहने वाला है एम्स वाला। और दूसरी बात यह है कि जो भी कैंडिडेट हैं ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस या फिर अदर कैटेगरी के हैं तो उनको रिजर्वेशन मिलेगा admissible as per the periodic existing order of government of Uttar Pradesh. मतलब यूपी का जो भी रजिस्ट मतलब रिजर्वेशन मिलता है वो आपको मिलेगा। अगर आपने ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो भी सर्टिफिकेट लगाए तो उस पर आपको बेनिफिट मिलेगा। फ़ीस बहुत ज़्यादा रहने वाली है, जैसा कि एम्स का रहता है उससे थोड़ा कम है। एम्स का तो तीन हज़ार होता है, इसे थोड़ा इन्होंने सात छः सात सौ कम कर दिया। यहाँ पे जीएसटी सबसे ज़्यादा लगा है, दो हज़ार फीस है यूआर कैटेगरी के लिए, उसमें तीन सौ साठ रुपये जीएसटी लगा के पूरे तेईस सौ साठ रुपये। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए दो हज़ार फीस है, जीएसटी लगा के तेईस सौ साठ रुपये है। एससी एसटी की फ़ीस थोड़ी कम है, चौदह सौ सोलह रुपये, बारह सौ रुपये फ़ीस है, उसके बाद जीएसटी लगा हुआ। और यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ, the candidate belonging to the other category shall have to pay fee according to their original category. तो यहाँ पे जैसी कैटेगरी है उसी के अकॉर्डिंग आपको पे करना होगा। ऑनलाइन कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है, मतलब कि जो एग्ज़ाम है अभी उसका डेट फिक्स नहीं है, पर मैं आपको बता दूं कि अगर ये फॉर्म जो है आपका फरवरी में भरा जा रहा है तो मार्च एक महीना छोड़ के आपका अप्रैल में इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। बहुत टाइम नहीं देता है, कोई भी वैकेंसी निकलती है तो एक से दो महीने के अंदर एग्ज़ाम हो जाता है।
यहाँ पे इंस्ट्रक्शन कुछ दिए गए Form को फिल करने के लिए। लास्ट डेट आप मत भूलिएगा कि 20 जनवरी यानी कि कल से ही Form स्टार्ट हो गया और 9 फरवरी तक Form आप भर सकते हैं। तो बहुत कम समय है, जल्दी से जल्दी आप इसको भर लें। और एक चीज़ और है कि जो भी आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो रजिस्ट्रेशन स्लिप वगैरह की सब कुछ की या पेमेंट की, तो आप उस चीज़ को फ़ोटोकॉपी जो है अपने साथ में रखें ताकि इन फ्यूचर कभी काम है। और दूसरी बात इसमें एक चीज़ और दी गई है कि अगर आप Exam देने जाएंगे, नीचे मैंने एक पॉइंट पढ़ा है कि अगर आप Exam देने जाएंगे तो जो एडमिट कार्ड वहाँ पे आप लेके जाएंगे उसी एडमिट कार्ड की रिसीविंग उस पर जो एग्जामिनर होंगे वहाँ पे साइन कर देंगे, जो इवेलुएटर होते हैं वहाँ पे साइन कर देंगे, उसको आपके साथ में रखना है। कल को आपका सिलेक्शन होता है तो वही एडमिट कार्ड आपको लेके जाना होगा। हमारी और आपकी ये हैबिट होती है कि जब हम लोग Exam दे देते हैं तो एडमिट कार्ड गुम हो जाता है, तो वो अब यहाँ पे खोना नहीं है, आपको एडमिट कार्ड संभाल के रखनी है। लास्ट डेट यहाँ पे दिया गया है कि आपको 9 फरवरी में यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर देना है। कुछ चीज़ें और इसमें मैंने इसमें पढ़ी, यहाँ पे यही पॉइंट मैंने बताया आपको कि एडमिट कार्ड जो है उसको जब भी आप सीबीटी Exam के साथ में ले जाएंगे, must sign in presence of invigilator during the examination. Examination के टाइम इनविजिलेटर से साइन होना चाहिए और same should be brought during document verification, और वही एडमिट कार्ड आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम लेके जाना। अगर आप पास भी हो जाते हैं, आपके पास वो एडमिट कार्ड नहीं होगा तो आपको इसे बाहर कर दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं। जब भी आप सीबीटी Exam पास कर लोगे, क्वालिफाई हो जाओगे, तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ साथ आपको 2 सेट फोटोकॉपीज़ लेके जानी है। अगर कभी भी ऐसा लगता है में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा तो मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बता देती हूँ। इसमें टेस्ट जो होगा वो ऑनलाइन आपका Exam होगा, ऑनलाइन पे आपका सिलेक्शन होगा। कुछ एज रिलैक्सेशन ऑलरेडी मैंने बता दिया आपको। अभी मैं बात करूँ कि कास्ट और कैटेगरी से रिलेटेड एक बात और दी गई है कि आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा तो यहाँ पे दिया हुआ है कि candidate applying under any of reservation category S C S T O B C will be considered subject to submission of valid caste certificate issued by the competent authority. The certificate of OBC candidate must be issued by after तीस, यहाँ पे लिखा है थर्टी जून 2022, यानी कि 20 जून 2022 के बाद का आपका ओबीसी सर्टिफिकेट होना चाहिए। और जो अदर कैंडिडेट है एस सी एस टी हैं तो उनका सर्टिफिकेट लाइफ टाइम चलता है, पर ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे स्पेशली दिया हुआ है कि 30 जून 2022 का होना चाहिए। आप कोशिश ये करें कि फादर साइड से वेरीफाइड ही लगाएं, क्योंकि कास्ट सर्टिफिकेट जो होता है फादर साइड से वेरीफाइड ही होता है। तो वो अगर मान लीजिए कि आपका जो सर्टिफिकेट है ओबीसी सर्टिफिकेट जो है या ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट या एससी एससी सर्टिफिकेट आपने जो लगाया हुआ है, अगर वो वैलिड नहीं है, मतलब कि अगर 30 जून के बाद का है या फिर 30 जून के पहले का है, मतलब एग्जैक्ट डेट का नहीं है, तो उस कंडीशन में आपको यूआर में काउंट नहीं किया गया। जैसे कि यूपी में क्या होता है, UPNHM, यूपीसीएचओ में क्या था कि आपका जो मतलब अगर, अ, क्या मतलब सर्टिफिकेट अगर रिजेक्ट किया जा रहा था तो यूआर कैटेगरी में काउंट किया जा रहा था, पर यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे अगर आपका, यहाँ पे अगर आपका यूपी में अगर UPNHM और यूपीसीएचओ की बात करूँ तो वहाँ पे अगर आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट कैंसिल किया जा रहा था तो उसको यूआर कैटेगरी में काउंट किया जाता। पर यहाँ पे क्या है कि आपको यूआर कैटेगरी में काउंट नहीं किया जाएगा, यहाँ पे आपका कैंडिडेचर जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा और आपको सिलेक्शन नहीं दिया जाएगा। ये पॉइंट पे लिखा हुआ। कुछ डॉक्यूमेंट्स की नीड होगी, यहाँ पे देख सकते हैं कि डॉक्यूमेंट्स की नीड यहाँ पे दी गई है। कुछ objection certificate from the employer at the time of document verification, failure to submit NOC will lead to cancellation of candidate. जो लोग पहले से कहीं पे काम कर रहे हैं तो जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो उस टाइम में आपको प्रीवियस संस्था से आपको एनओसी सबमिट करना होगा, नहीं तो आप उस टाइम में आपका कैंडिडेचर जो होगा कैंसिल माना जाएगा। नेक्स्ट मैं बात करूँ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा रहेगा, तो इसमें पूरी डिटेल अच्छे से दी गई है। ये कहीं ना कहीं सबसे हट के एग्ज़ाम होने वाला है। इसके पहले जो भी एस जी पी जी आई का syllabus था, UPNHM का syllabus था या फिर अदर syllabus थे, उससे हट के syllabus है। ये एम्स नॉर्सेट की तरह ही इसका पेपर है। तीन घंटे का आपका एग्ज़ाम होगा, वन एट्टी मिनट्स का आपका यहाँ पे एग्ज़ाम होने वाला है। इसमें दो सौ क्वेश्चन आएंगे। एम्स में भी दो सौ क्वेश्चन आते हैं, पर एम्स में आपको एक नंबर मिलता है। इसमें क्या है कि आपको एक क्वेश्चन के तीन नंबर मिलेंगे, यानी कि छः सौ नंबर का ये क्वेश्चन पेपर रहने वाला है। नर्सिंग के अलावा एक सौ सत्तर क्वेश्चन तो आपके नर्सिंग सब्जेक्ट से होंगे। ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है कि एक सौ सत्तर क्वेश्चन आपके नर्सिंग से होंगे। अगर आप अदर सब्जेक्ट नहीं भी पढ़ते हो तो नर्सिंग के क्वेश्चन से आप एक अच्छा रैंक इसमें हासिल कर सकते हो। तो एक सौ सत्तर क्वेश्चन आपके नर्सिंग के होंगे और फिर उसके बाद तीस क्वेश्चन जो होंगे वो आपके जनरल इंग्लिश जनरल इंग्लिश के, जनरल नॉलेज के, करंट अफेयर के और रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स के होंगे। तो जब अगर नर्सिंग के पोर्शन ज़्यादा होते हैं तो जो भी बाहर के सब्जेक्ट के आते हैं वो थोड़ा ईजी आते हैं, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको जनरल इंग्लिश पढ़ना है, जनरल नॉलेज जो अभी करंट में चल रहा है वो पढ़ना, करंट अफेयर पढ़ लेना, साथ में रीजनिंग और मैथ की तैयारी करनी है। यहाँ पे भी माइनस मार्किंग वन थर्ड का रहने वाला है, जैसा कि हमेशा होता है। इस एग्जाम में मिनिमम क्वालिफिकेशन फिफ्टी परसेंट है जनरल के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए और ओबीसी के लिए, फोर्टी फाइव परसेंट है एस सी एस टी के लिए। ये मिनिमम क्राइटेरिया है। इसके अलावा जो सिलेक्शन होगा ऊपर के मेरिट से होगा। ये सारी चीज़ें इसमें दी गई है। इसके अलावा मैं बात करूँ, यहाँ पे कुछ बातें लिखी हुई हैं कि अगर कोई सेम नंबर पाएगा तो उस कंडीशन में क्या करना हो। सपोज़ कि दो कैंडिडेट सेम नंबर पा गए तो उस कंडीशन में जिसका एज ज़्यादा होगा उसको वरीयता दी जाएगी, या फिर जिनके गलत क्वेश्चन कम होंगे उनको वरीयता दी जाएगी, या तो फिर जिसने मतलब ऑनलाइन एग्ज़ाम में जितने जिसने डिग्री डिप्लोमा पहले किया होगा उसको छूट दी जाएगी अगर सेम नंबर दो कैंडिडेट पा जाते हैं तो। ऐसा इसमें कुछ गाइडलाइन लिखा हुआ है। नेक्स्ट मैं syllabus की बात करूँ तो इसका syllabus भी थोड़ा डिफरेंट आप देख सकते हैं। syllabus में पूरे यहाँ पे चौदह टॉपिक्स दिए गए हैं। क्वेश्चन अलग अलग डिवाइड है। जनरल इंग्लिश के आपके दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, दस क्वेश्चन आएंगे तो वो तीस नंबर के होंगे। जैसा कि मैंने बताया कि एक क्वेश्चन पे आपको तीन नंबर मिलेगा, तो दस दस नंबर के यानी कि दस क्वेश्चन इंग्लिश के होंगे तो तीस नंबर आपको मिलेगा। दस क्वेश्चन आपके जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स से होंगे, दस क्वेश्चन आपके रीजनिंग और मैथमेटिक्स से होंगे, एनाटॉमी फिजियोलॉजी के आपके पंद्रह क्वेश्चन होंगे, फिजियोलॉजी एंड साइकोलॉजी सॉरी साइकोलॉजी एंड सोशियोलॉजी के पंद्रह क्वेश्चन होंगे, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के पंद्रह, चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग, फिर न्यूट्रिशन, एजुकेशन और कम्युनिकेशन स्किल के फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन है, medical surgical, mental health, midwifery, education research, professional trends, nursing administration, ward management, इसके भी पंद्रह क्वेश्चन रहने वाले। फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के यहाँ पे क्वेश्चन ज़्यादा हैं, फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग और फर्स्ट एड के बीस क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं, तो लगभग दो सौ क्वेश्चन होने वाला है और उसके अकॉर्डिंग एक नंबर, एक क्वेश्चन के तीन नंबर मिलने वाले हैं, तो छः सौ नंबर का ये पेपर होने वाला है। तो ये सारी डिटेल इसमें दी गई है। तो आई थिंक मैंने syllabus भी बता दिया और आपको इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कास्ट सर्टिफिकेट जो है तीस जून के बाद का आप लगाइए, दो हज़ार बाईस के बाद का ही बनाना है, पहले का नहीं होना चाहिए। उसके बाद से क्या है कि इसमें अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट गलत पाया जाता है तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, अनरिजर्व कैटेगरी में काउंट नहीं किया जाएगा। तो आई थिंक मैक्सिमम चीज़ें मैंने बताई है। इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye.